Kotech 81110 Balance Saving Account तो आज मैं आपको Kotech Application का कुछ जानकारी दूँगा तीन टाइप में तो पहले मैं आपको Benefit और Charges के बारे में बताऊंगा दूसरा आपको मैं खुद का Personal Experience बताऊंगा Kotech Bank के उपर और तीसरा एक Offer है जो आपको वीडियो के End में मालूम पड़ेगा आपको एक Virtual Debit Card एकदम इंस्टेंटली मिल जाएगा अगर आप अप्लाइ करोगे तो फिफ्ट Benefit यह है कि आप विदाव Debit Card आप किसी को भी पैसा पे कर सकते हैं और ट्रांसफर कर सकते हैं उसके Bank Account में बिना की Debit Card के और Charges में यह है कि अगर आप एक दिन के अंदर 25,000 के उपर खर्च करोगे तो उसके उपर आपको Interest Pay करना पड़ेगा तो हो सके तो आप एक दिन के अंदर सिर्फ 24,000 तक ही खर्च करो उससे जाधा मत करो यह तो clear है कि इसके अंदर अगर आप Zero Balance भी रखोगे तो भी आपको कोई भी Charges या फिर आपका Bank Account बंद नहीं होगा और अगर आप Debit Card order करते हैं तो आपको Debit Card 300 उपीस में मिल जाएगा और per year आपको 300 उपीस देना पड़ेगा अब देखो मेरा Personal Experience मैंने यहाँ पर 5 में सच में KOTAK 811 में Bank Account खोल दिया था और KOTAK 811 में कोई भी Charges या फिर ओपनिंग फीस में इसे नहीं लिया है और सिर्फ 8 घंटे के टाइम के अंदर मैंने अपना KOTAK 8111 एक्टिवेट कर दिया था और आज तक मैंने जितने भी KOTAK में ट्रांजेक्शन किये हो उसमें कोई भी प्राब्लम या फॉल्ट नहीं है कभी भी मेरा पेमेंट स्टक नहीं वा है तो एकदम परफेक्ट था KOTAK 8111 तो मैं आपको रेकेमेंड करूँगा कि KOTAK 811 बेस्ट ऑप्शन ही है तो अभी जो इसमें ओफर है उसके भर में जानते हैं तो ओफर यह है कि अगर आप इसके अंदर कभी भी कभी भी आप KOTAK 811 में रेजिस्टर करते हैं अपना बैंक अकाउंट खोलते हो के वाइसी का प्रॉब्लम हो रहा है तो उसका वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और मेरा एफलेट लिंक भी आपको KOTAK 811 का मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहां से जाके रेजिस्टर करो और 250 का वाउचर टाइम कर लो तो